हाय, मैं श्वेता हूँ और फिर एक नया वीडियो लेकर आई हूँ, EXPRESS YOURSELF. मैं बात करना चाहती हूँ एक्सप्रेशन के। आप क्या सोचते हैं? You know क्या होता है ना, हम एक्सप्रेशन लेस हो जाते हैं, हम अपनी बात नहीं कहते हैं लोगों को। क्यों नहीं कहते हैं आपको पता है? सिर्फ इसलिए क्योंकि लोग आपकी बात को समझते नहीं हैं, आपकी सोच को समझते नहीं हैं, और इसीलिए धीरे धीरे आप कहना बंद कर देते हैं अपनी सोच को। You know it's blocking you. आप जो सोचते हैं उसे कहिए। अगर आपका इंटेंशन सही है, आपकी सोच सही है आपके अकॉर्डिंग, तो उसे रखिए। हाँ, ये ज़रूर कहूँगी कि कहाँ रखिए, किससे कहिए, ये आपको पता होना चाहिए, क्योंकि हर कोई इंसान आपकी बात को नहीं समझ सकता। हर किसी की सोच आपकी सोच से मिले, आपको लाइक माइंडेड पीपल आपके सराउंडिंग में हो या ऐसा ज़रूरी नहीं है। हाँ, मैं ये नहीं कहूँगी कि हर कोई आपकी बात को समझेगा, पर प्लीज़ अपनी बात को रखिए, एक्सप्रेशन लेस मत बनिए। डेफिनेटली आपको आपकी लाइफ में ऐसे लोग ज़रूर मिलेंगे जिनसे आप अपनी सोच को शेयर कर सकते हैं। हर बार जजमेंटल होना सही नहीं है, या ये सोचना कि यार यहाँ पर हम अगर अपनी बात कहेंगे तो ये लोग क्या सोचेंगे। देखिए, बहुत सारे लोगों में कुछ तो ऐसे लोग ज़रूर आपको मिलेंगे जो आपकी सोच को समझेंगे, और नहीं भी समझेंगे ना तो याद रखेंगे कि आपने क्या कहा है। आज मैं ये जो वीडियो बना रही हूँ, बहुत कम लोग देखते हैं। ऐसा नहीं है कि मेरे वीडियोस को बहुत सारे लोग देखते हैं, लेकिन कोई भी एक इंसान मेरे कमेंट बॉक्स में ये लिख देना कि ये वीडियो उसके लिए अच्छा रहा है या उसकी लाइफ में कुछ चेंज आया है, मेरे लिए यही वर्दी है। एक टाइम पर मुझे ऐसा लगता था कि यार मैं वीडियो बना रही हूँ, मैं इतनी मेहनत करती हूँ, लेकिन बहुत कम ऑडियंस है मुझे सुनने वाली। फिर मैंने सोचा कि ये चीज़ें हर किसी के लिए नहीं हो सकती ना, लेकिन डेफिनेटली कहीं ना कहीं, कभी ना कभी कोई तो ऐसा और होगा जो इन वीडियो से कनेक्ट करेगा खुद को। हो सकता है उस टाइम पर ये वीडियो उसके काम आ जाए, हो सकता है उसको मेरी लर्निंग से कुछ सीखने को मिले। क्योंकि देखो, मैं भी अपने सराउंडिंग में इन चीज़ों को देखती हूँ जो मेरे एक्सपीरियंस हैं। मुझे भी ऐसा लगता है कि मेरी जो सोच है वो बहुत लोगों से नहीं मिलती है, पर मैं एक्सप्रेशन लेस नहीं हूँ। मैं अपनी बातें कहती हूँ, जो मैंने लर्न किया है। मैं सोचती हूँ कि अगर उससे किसी को हेल्प मिल सके तो डेफिनेटली मुझे वो चीज़ें शेयर करनी चाहिए। हो सकता है उस टाइम पे उस व्यक्ति का माइंड सेट वैसा ना हो जो उस चीज़ों को समझ सके, लेकिन उसके दिमाग में वो चीज़ें बैठेंगी और जब उसे ज़रूरत होगी ना तो वो चीज़ें उसे याद आएगी और कहीं ना कहीं उसे उन बातों से हेल्प मिलेगी। हम सब सर्वाइवर हैं, हम सब अलग-अलग चीज़ों को अलग-अलग लोगों को फेस करते हैं, जिनसे हमारी वाइब्रेशन मिलती है या जिनसे हमारी वाइब्रेशन नहीं मिलती है। तो यहाँ पर एक्सप्रेस करना बहुत ज़रूरी है। देखिए क्या होगा ना, जब तक आप अपने सोच को शेयर नहीं करोगे या एक्सप्रेस नहीं करोगे ना, लोग जानेंगे नहीं कि आप किस तरह के इंसान हो। बहुत सारे लोग जो मुझसे नहीं कनेक्ट कर पाते थे, आज वो मुझसे कनेक्ट कर पाते हैं। देखिए, हम सबकी सोच अलग-अलग होती ही है हमारी लर्निंग के अकॉर्डिंग। हम जो सोचते हैं, हर किसी की सोच हीलिंग वाली नहीं होगी, हम सबके एनवायरनमेंट अलग हैं। पर अपनी बात को कहना बहुत ज़रूरी है। जब तक आप कहेंगे नहीं ना, आपको समझ नहीं आएगा कि आपकी बात को सुन सकता है, समझ सकता है। अपनी बात को, अपने इमोशंस को बाहर लाइए। हाँ, ये आपको पता होना चाहिए कि आप कौन सी बात कह रहे हैं। आपकी सोच, आप क्या सोचते हैं, उस सोच को रखिए, वो इम्पोर्टेंट है। अपने किस्से कहानियाँ मत रखिए, उससे आपको कोई नहीं मिलेगा, उससे आप बस दूसरों को गॉसिप ही दे पाएंगे, क्योंकि वो जैसे टर्न होंगे ना, आप एक स्टोरी का पार्ट बन जाओगे। तो स्टोरी का पार्ट मत बनिए, किस्से कहानियाँ मत बनिए, अपनी सोच को बढ़ाइए और उस सोच को रखिए कि आप किसी सिचुएशन में क्या सोचते हैं, क्या आपकी ऐसी सोच है। हेजिटेट मत होइए, सही सोच रहे हैं, अच्छा सोच रहे हैं, उसे कहिए। ये मत सोचिए कि लोग क्या सोचेंगे, लोग तो फिर भी सोचेंगे। अगर आप चुप रहेंगे तो भी सोचेंगे, तब भी आपको नाम दिया जाएगा, और अगर आप बोलेंगे तब भी आपको नाम दिया जाएगा। तो इतने लोगों की परवाह मत कीजिए, कहिए अपनी बातों को, अपने थॉट्स को शेयर कीजिए। आपके थॉट्स से you know कोई ना कोई सीखेगा ही, क्योंकि हम सब भी किसी न किसी से सीखे ही हैं। हमारी लर्निंग ऐसी ही हुई है कि हमने कोई कोट पढ़ लिया हो या किसी का वीडियो देख लिया हो, हम सब सीख रहे हैं एक दूसरे से। तो अपनी बातों को रखिए और गिल्ट मत रखिए अंदर कि अगर आपने कुछ कह दिया है और किसी ने आपकी बात को गलत ले लिया है, उसके लिए गिल्ट मत कीजिए। ये मत सोचिए कि मुझे ऐसा नहीं कहना चाहिए था, सामने वाला हर्ट हुआ है। देखो, सामने वाले का जो माइंडसेट होगा ना, वो आपकी बातों को वैसे ही लेगा। अगर आप पॉजिटिव भी कहेंगे और अगर सामने वाले का माइंडसेट नेगेटिव है ना, तो वो आपकी पॉजिटिव बातों को भी नेगेटिव ही लेगा। <laughs> बहुत ज़रूरी है एक्सप्रेस करना। हाँ, एक्सप्रेस कैसे करना है, किससे करना है, कौन से सिचुएशन में करना है, ये आपको देखना पड़ेगा। पर अगर आपने कोई चीज़ कह दी है तो उसके ऊपर गिल्ट मत लाइए। आपने अच्छे इंटेंशन के साथ ही शेयर किया है या कहा है। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। एक्सप्रेशन बहुत ज़रूरी है, चाहे आप लिखिए, चाहे आप बोलिए, किसी भी वे में आप एक्सप्रेस कर सकते हो। अगर आप किसी के सामने एक्सप्रेस नहीं कर सकते तो आप कॉपी में लिखिए, आप मिरर वर्क करिए, मिरर के सामने बोलिए, पर अपने इमोशन को बाहर निकालिए, एक्सप्रेसिव बनिए। बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अपने अंदर अपने थॉट्स को रखना आपकी एनर्जी को ब्लॉक करेगा, आपके थायराइड ग्लैंड को ब्लॉक करेगा। समझिए इस चीज़ को, हर चीज़ का बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है। ओवर एक्सप्रेशन भी नहीं होना चाहिए, राइट?
तो चलिए मैं नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगी। होपफुली ये वीडियो आपके लिए काम में आया होगा, पर आप प्लीज़ इस वीडियो को ध्यान से सुनिए और समझिए कि आपको एक्सप्रेस क्या करना है, अपने किस्से कहानियों को नहीं, अपनी सोच को, अपने विजन को। फिर मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.